और इसलिए वहाँ के समाज जीवन में एक नई परप्रा डेवलप हुई है जैसे गुजरात में बारिश की सुरुवात होती है तो गुजरात में जल जिलनी एकादसी मनाते हैं मतलब की आज के यूग में हम जिसको कहते हैं कैस दरेन वो वही बात है कि जल के एक एक बिंदू को अपने में समेटना जल जिलनी उसी प्रकार से बारिश के बात बिहार और पुरप के हिस्सों में छट का महापर्व मनाये जाता है मुझे उमीद है कि छट पुजा को देखते हुए नदियों की किनारे घाटों की सभाई और मरम्मत की तैयरी शुरू कर दी गई होगी हम नदियों की सभाई और उन्हें प्रदिशन से मुक्त करने का काम सब के प्रयास और सब के सयोग से कर ही सकते हैं नमामी गंगे मिश्ण भी आज आगे बढ़ रहा है तो इसमें सभी लोगों के प्रयास एक प्रकार से जन जागरती जन अंदोलन उसकी बहुत बड़ी भूमिका है साथियों जब नदी की बात हो रही है मागंगा की बात हो रही है तो एक और बात की और भी आपका ध्यान आकर्सित करने का मन करता है बात जब नमामी गंगे की हो रही है तो चुरूर एक बात पर आपका ध्यान गया होगा और हमारे नवजवानों का तो पक्का गया होगा आज कल एक विशेष ई-उक्षन ई-निलामी चल रही है ये इलेक्ट्रोनिक निलामी उन उपहारों की हो रही है जो मुझे समय समय पर लोगों ने दिये है इस निलामी से जो पैसा आएगा वो नमामी गंगे अभियान के लिए ही समर्पित किया जाता है आप जिस आत्मिय भावना के साथ मुझे उपहार देते हैं उसी भावना को ये अभियान और मजबुत करता है साथियों देश भर में नदियों को पुनर जिवित करने के लिए पानी की स्वच्चता के लिए सरकार और समाज से भी संगठन निरंतर कुछ नुकुछ करते रहते हैं आज से नहीं दसकों से चलता रहता है कुछ लोग तो ऐसे कामों के लिए अपने आपको समर्पित कर चुके होते हैं और यही परंपरा, यही प्रयास, यही आस्था हमारी नदियों को बचाये हुए हैं और हिंदुस्तान के किसी भी कौने से जब ऐसी खबरे मेरे कान पे आती हैं ऐसे काम करने वालों के प्रती एक बड़ा आदर का भाव मेरे मन में जगता है और मेरा भी मन करता है वो बाते आपको बताओं अब देखिए तमिल नाडू के वैलोर अत्तिरुवन्ना मलाई जिले का एक उधारन देना चाहता हूँ यहां एक नदी बहती है नागा नदी अब ये नागा नदी बरसो पहले सुख गई थी इस वज़े से वहां का जर्तर भी बाँद नीचे चला गया था लेकिर वहां की महलाओं ने बिड़ा उठाया कि वो अपनी नदी को पुनर जीवित करेगी फिर क्या था उन्होंने लोगों को जोड़ा जन भागीदारी से नहरे खो दी चकडेम बनाए रिचार्ज कुए बनाए आपको भी जान करके खुसी होगी साथियों कि आज वो नदी पानी से भर गई है और जब नदी पानी से भर जाती है ना तो मन को इतना सुकून मिलता है मैंने प्रत्रक्षस का अनुभव किया है आप में से बहुत लोग जानते होंगे कि जिस साबरमती के तक पर मात्मा घांदी ने साबरमती आस्रम बनाया था पिछले कुछ दशकों में ये साबरमती नदी सूख गई थी साल में 6-8 मेने पानी नजरी नहीं आता था लेकिन नर्वदा नदी और साबरमती नदी को जोड दिया तो गर आज आप एमदाबाद जाओगे तो साबरमती नदी का पानी ऐसा मन को प्रफुलित करता है इसी तरह बहुत सारे काम जैसे अर्तमिल नाड़ू के हमारी ये बहने कर रही है देश के अलग रहा कौने में चल रहा है मैं तो जानता हूँ कई हमारे धार्मिक परंपरा से जुड़े हुए संत है गुरुजन है वे भी अपनी आध्यात्मिक यात्रा के साथ साथ पानी के लिए नदी के लिए बहुत कुछ कर रहे है कई नदियों की किनारे पैड़ लगाने का अभियान चला रहे है तो कहीं नदियों में बेहरे गंदे पानी को रोका जा रहा है साथियों वर्ल्ट रिवर डे जब आज मना रहे हैं तो इस काम से समर्पित सब की मैं सरहाना करता हूँ, अभिनदन करता हूँ, लेकिन हर नदी के पास रहने वाले लोगों को, देशवासियों को, मैं आगर करूँगा, कि भारत में कौने कौने में, साल में एक बार तो नदी उत्सों मनाना ही चाहिए, मेरे पहरे देशवासियों, कभी भी छोटी बात को, छोटी चीज को, छोटी मानने की घलती नहीं करनी चाहिए, छोटे छोटे प्रयासों से, कभी कभी तो बहुत बड़े बड़े परिवर्तन आते हैं, और अगर महत्मा गांदी जी के जीवन के तरफ हम देखेंगे, तो हम हर पल महसूस करेंगे, कि छोटी छोटी बातों की उनकी जीवन में कितनी बड़ी एहमियत थी, और छोटी छोटी बातों को लेकर के, बड़े बड़े संकल्पों को कैसे उन्होंने साकार किया था, हमारे आज के नवजवान को जरूर जनना चाहिए, कि साफ सफाई के अभियान ने कैसे आजहादी के आंदोलन को एक निरंतर उड़ जा दी थी, ये मात्मा गांदी ही तो थे, जिन्होंने स्वच्चता को जन अंदोलन बनाने का काम किया था, मात्मा गांदी ने स्वच्चता को स्वाधीनता के सपने के साथ जोड़ दिया था, आज इतने दश्चकों बात स्वच्चता अंदोलन ने एक बार फिर देश को नए भारत के सपने के साथ जोड़ने का काम किया है और ये हमारी आदतों को बदलने का भी अभियान बन रहा है, और हम ये न भूले कि स्वच्चता ये सिर्वेक कारिकम है, स्वच्चता ये पीडी दर पीडी सांसकार संक्रमन की एक जिम्मेवारी है, और पीडी दर पीडी जब स्वच्चता का अभ्यान चलता है तब संपुन समाज जिवन में स्वच्चता का स्वभाव बनता है और इसलिए ये साल दो साल एक सरकार दूसरी सरकार ऐसा भिशे नहीं है पीडी दर पीडी हमें स्वच्चता के समझ में सजगता से अभी रत रुप से बिना ठके बिना रुके बड़ी स्वध्धा के साथ जूड़े रहना है और स्वच्चता के अभियान को चलाए रखना है और मैंने तो पहले भी कहा था कि स्वच्चता ये पुज़े बापू को इस देश की बहुत बड़ी स्रधाजली है और ये स्रधाजली हमें हर बार देते रहना है लगातार देते रहना है साथियों लोग जानते हैं कि स्वच्चता के सबंद में बोलने के मैं कभी मुका छोड़ता ही नहीं हूँ और शायद इसलिए हमारी मन के बात के एक सुरुता सिमार रमेश पटेल जी ने लिखा है हमें बापू से सीखते हुए इस आजादी के अमरुत महत्सों में आर्थिक स्वच्चता का भी संकल परेना चाहिए जिस तरह सोचालयों के निर्मान ने गरीबों की गरीमा बढ़ाई वैसे ही आर्थिक स्वच्चता गरीबों को अधिकार सुनिशित करती हैं उनका जीवन आसान बनाती है अब आप जानते हैं जंदन खातों को लेकर देश ने जो अभियान शुरू किया